नमस्कार किसान भाई किसान भाई, आज के इस वीडियो में बताऊंगा zhatka machine के बारे में कुछ बातें बताऊंगा कि भाई किस तरह से आप करंट बढ़ा सकते हैं या करंट कम आ रहा है तो क्या क्या कारण हो सकते हैं। दोस्तों पहले बात ये विषय ध्यान रखिएगा, जो zhatka machine का अगर आपका करंट चेक करना तो कैसे करेंगे, भी क्या पता machine current कम निकाल रही है या फिर आगे आपकी वायरिंग में दिक्कत है। इसका चेक करने के लिए आपको करना क्या, आपको अपनी बैटरी जोड़ देनी इसके साथ और उसके बाद चालू करके एक लकड़ी के ऊपर तार बांध लीजिए। तार बांधने के बाद एक में डालकर दूसरे के ऊपर थोड़ा सा पास में कीजिए। अगर करीबन इतनी दूर से, जितनी मैंने अंगुली देख पा रही है कि इतनी दूर से अगर पटाखा बोल रहा है तो machine सही है, machine में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मान लीजिए बिल्कुल तार ऐसे बिल्कुल पास में ले गए, इसके बिल्कुल ऐसे टकरा दे, फिर पटाख पटाख की आवाज़ आ रही है, तो कहने मतलब machine में दिक्कत है। 99% आपका चांस रहेगा कि आपके दूर से ही पटाखा बोलेगा। मैं गारंटी रहता हूँ कि दूर से, इतनी दूर से बोल जाएगा पटाख, तो कहने मतलब machine सही है। अब एक बात विशेष ध्यान रखिएगा कि आपने जो आगे एक आगे अर्थिंग, एक होगी आपके आगे जो वायर जा रही है झटका के लिए, तो झटके वाली तार जा रही है, ये तार अगर किसी कांटे वाली तार, जो आपके कांटे वाली तार भी लगी होती है हमारे पहले लगी होती है, तो वो भी लगी हो, उसके साथ अगर टच भी है थोड़ी बहुत कहीं भी एक जगह, तो उससे भी करंट कम हो जाएगा। जितनी जगह तार ज़्यादा टच होगी उतना ही करंट कम होता जाएगा, ये बात विशेष ध्यान रखिएगा। बाकी वैसे हमको वैसे पता नहीं चलता, आपको किसी भी तार को, जैसे आपके एक खेत है, मरबा है, ये मान लीजिए पूरा मरबा है, जैसे ये मान लीजिए, तो यहाँ से लेकर जो यहाँ तक तार गई है, यहाँ पर एक जोड़ रख दीजिए, उसको हटा दीजिए, खोल दीजिए, फिर करंट चालू कीजिए, फिर चेक कीजिए कि करंट कैसे चल रहा है। करंट जो चेक करने के लिए किसी भी हरी चीज़ या फिर जो कांटे वाले तार भी लगे उसके साथ दूर से टच करके देखा जोड़ पटाखा बोल रहा तो ये तार लाइन सही है। फिर इस लाइन को यहाँ से जोड़ दीजिए और यहाँ से खुले खुली रखिए, फिर इस लाइन को चेक कर लीजिए, यहाँ से भी, यहाँ से कर लीजिए, बने यहाँ से, जहाँ जितना करंट स्टार्टिंग में होगा उतना ही एंड में होगा, कहीं से भी कर सकते हैं। ऐसे करके मतलब आप चारों तरफ का करंट सही कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपका सारा एक साथ जुड़ा है तो दिक्कत क्या आती है, भले करंट आपका यहाँ फाटा, आपको सारी तार ढूंढ ढूंढ कर बहुत मुश्किल हो जाती है ढूंढने में, तो सीधे से ही कर लीजिए, सीधा सिंपल तरीका रहेगा। अब बात करके उसके अलावा भी अगर आपकी zhatka machine current कम निकाल रही है तो उसका एकमात्र तरीका सही करने का, दो तरीके से zhatka machine काम करती है, एक सिर्फ बैटरी पर और दूसरा साथ में कुछ ना कुछ जुड़ा होता है। या तो हमारे जो वो सोलर प्लेट लगी है वो सोलर जुड़ी होगी, या फिर हमारे जो एक लगा होता है बैटरी चार्जर वो लगा होगा। दोस्तों सोलर में दिक्कत क्या आती है, जब सोलर और बैटरी सुबह के समय, दिन के समय जब धूप रहती है, अभी धूप नहीं बादल है, सुबह के समय जुड़ी होती है तो उस समय हमारे धूप होती है तो सोलर से भी पावर आ रही होती है, बैटरी से भी पावर मिल रही होती है, बैटरी चार्ज भी हो रही है, बट दोनों से पावर मिलने के कारण झटका बहुत ही तेज़ चलता है दिन में। ज़्यादातर पशुओं का उजाड़ हमारे रात में ही होता है। रात में क्या होता है, सोलर बंद हो जाती है, धूप नहीं होती, सिर्फ बैटरी पर चलती है। कई केसेस में बैटरी पुरानी हो रहे कारण भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, बैटरी थोड़ी सी देरी हाई पावर निकालती है जिससे कि झटका चलता है और थोड़ी देर में धीरे हो जाती है, बंद नहीं होती, धीरे हो जाती है।
कभी भी गौर कीजिएगा, रात के समय आप जब छोड़ के गए तो आवाज़ ज़्यादा आ रही थी और सुबह जब आप आए थे तो झटका मशीन जो पटाखे के बोलते हैं कट कट बोलती रहती है मशीन, वो धीरे बोल रही होती है। तो यही कारण होता है कि आपकी बैटरी में दिक्कत है। तो इसके जो है आप क्या कर सकते हैं कि बैटरी चार्जर वाला सिस्टम रखिए, सोलर वाला ना रखिए। बैटरी चार्जर वाला सिस्टम, एक तरफ बैटरी चार्जर वाला लगा दीजिए, दूसरे बैटरी लगा दीजिए और उसको हर टाइम एनी टाइम ऑन रखिए। होगा क्या, दोनों का एक साथ जब करंट चलेगा तो करंट काफ़ी बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया चलेगा। मैंने घर के लिए हमारे खेत दो एरिया में आता है। पहला है एरिया जो कि हमारे आ जाता है ए, सड़क के इस तरफ, जिसके लिए हम ये यूज़ करते हैं, यहाँ पर इतना उजाड़ा नहीं रहता। सड़क के दूसरी तरफ, जहाँ पर दूसरी तरफ नर्सरी भी आती है साथ में, उस वजह से क्या उजाड़ा ज़्यादा होता है, तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, हमें बैटरी के साथ जो बैटरी चार्जर है वो यूज़ करते हैं। मैंने एक वीडियो में बताया भी थी, इस, इस वीडियो में बता रहा हूँ कि उसके साथ बैटरी चार्जर यूज़ करते हैं, वो चौबीस घंटे चलता रहता है। बैटरी चार्जर में एक चीज़ और है कि उसके लिए आपको बैटरी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, सीधा बैटरी चार्जर पर झटका मशीन चलती रहती है। इसके लिए वो एक सिस्टम लगा देते हैं, कोई पचास एक रुपया लेते हैं, वो सिस्टम लगाते हैं जिससे कि वो सीधी बैटरी चार्जर पर लग चलती रहती है। बैटरी के पैसा भी बच जाता है, सोलर का बच जाता है, वो पाँच सौ रुपये का मात्र आता है। वहीं पर अगर सोलर की बात की जाए तो ग्यारह बारह सौ से करीबन करीबन बड़ी प्लेट स्टार्ट होती है। छोटी प्लेट तो क्या सर्दियों में चार्ज ही नहीं कर पाती बैटरी को, इसलिए ग्यारह सौ की आती है और वो पाँच सौ खर्चा है। तो कहने मतलब बहुत ज़्यादा पैसा बच जाता है। बैटरी तीन हज़ार की आती है तो बहुत पैसा बचता है। तो इस तरीके से आप झटका मशीन का करंट बढ़ा सकते हैं। ये सिंपल ट्रिक से। इसके अलावा अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम हो, समस्या हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।